हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diplomaholders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनआईटी की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी जूनियर इंजीनियर पोस्ट पर वैकेंसी है। फ्रेशर्स एलिजिबल रहेंगे, आपकी परमानेंट जॉब रहेगी। सैलरी यहाँ पर आपको एज पर सेवेंथ सीपीसी के अनुसार लेवल सिक्स की मिलने वाली है। बाकी की जानकारी हम आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए। और जो भी दोस्त हमारे SSC JE, RRB JE, Bihar JE या फिर झारखंड जेई के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आप लोग Diplomaholders एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका national institute of technology Hamirpur की तरफ से 9 जून को जारी किया गया है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं और आपके ऑल ओवर इंडिया में जितने भी एनआईटी हैं सारे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में आते हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज हैं। फिलहाल यहाँ पर काफ़ी पोजीशंस पर वैकेंसी रहने वाली है, जहाँ पर Diploma, बी बी टेक और आईटीआई वाले अप्लाई कर पाएंगे। कुल मिलाकर यहाँ पर आपकी चौरासी पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है और सैलरी यहाँ पर आपको लेवल थ्री से लेकर लेवल बारह तक की मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी यहाँ पर क्या रहने वाली हैं, आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है, सैलरी यहाँ पर आपको क्या मिलेगी, अपर एज लिमिट आपकी क्या रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका कैसे रहेगा और कौन-कौन से लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर के लिए। टोटल आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने फर्स्ट क्लास में बी बी टेक किया है Civil या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। आगे आपको बताया है अगर आपने फर्स्ट क्लास में Diploma किया है या फिर Civil या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में Diploma या बी बी टेक में आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क हैं, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए आपसे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। बात करें आपके पे लेवल के बारे में तो सैलरी यहाँ पर आपको लेवल सिक्स की मिल जाएगी। ग्रेड पे यहाँ पर आप लोगों का बयालीस सौ रुपये रहने वाला है। अगली पोस्ट आपकी रहने वाली है टेक्नीशियन पोस्ट पर। टोटल यहाँ पर आपकी बाईस पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी, जिसमें यूआर के लिए ग्यारह पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए दो, एससी के लिए तीन, एसटी के लिए एक और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक पोस्ट पर वैकेंसी रहने वाली है। सैलरी यहाँ पर आपको लेवल थ्री की मिल जाएगी। ग्रेड पे यहाँ पर आपका दो हज़ार रुपये है। बात कर लेते हैं आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में। अगर आपने टेन प्लस टू के बाद एक साल का आईटीआई कोर्स किया है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, या फिर आपने क्लास टेंथ के बाद दो साल का आईटीआई कोर्स किया है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, या फिर आपने तीन साल का Diploma किया है रिलेवेंट फील्ड में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपकी अपर एज लिमिट के बारे में, तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी अट्ठारह साल है और अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी सत्ताईस साल रखी गई है। और इसके साथ ही यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर टेक्नीशियन के लिए। टोटल आपकी यहाँ पर ग्यारह पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर भी सेम चीज़ें रिपीट की गई हैं। अगर आपने टेन प्लस टू के बाद एक साल का आईटीआई, टेंथ के बाद दो साल का आईटीआई या फिर आपने Diploma किया है तीन साल का रिलेवेंट फील्ड में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए अपर एज लिमिट आपकी तैंतीस साल रखी गई है। जूनियर इंजीनियर पोस्ट में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी अट्ठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी तीस साल रखी गई है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है टेक्निकल असिस्टेंट के लिए। टोटल आपकी अट्ठारह पोस्टों पर वैकेंसी है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने फर्स्ट क्लास में बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर आईटी में, या फिर आपने Diploma किया है इन्हीं ब्रांचों में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको एज पर सेवेंथ सीपीसी के अनुसार लेवल सिक्स की मिल जाएगी। ग्रेड पे यहाँ पर आपका बयालीस सौ रुपये रहेगा। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर और टेक्निकल ऑफिसर के लिए। सैलरी यहाँ पर आपको लेवल बारह की मिल जाएगी। अगर आपने बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या फिर आपने एम सी ए किया है और मिनिमम आपके सिक्सटी परसेंट मार्क हैं और इसके साथ ही आपके पास मिनिमम फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और बात करें आपकी प्रोसेसिंग फ़ी और एग्जामिनेशन फ़ी के बारे में, अगर आप you are, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर आपको प्रोसेसिंग फ़ी सात सौ पचास रुपये और एग्जामिनेशन फ़ी सात सौ पचास रुपये देनी है। अगर आप S C, S T, P W B D या फिर फीमेल कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर सिर्फ आपको एग्जामिनेशन फ़ीस सात सौ पचास रुपये देनी है। बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट या फिर ट्रेड टेस्ट के आधार पर होने वाला है। बात करें हाउ टू अप्लाई, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहेगा। फॉर्म ऑनलाइन होने आपके शुरू हो चुके हैं सोलह जून से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी दस जुलाई रहेगी। अगर आप इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं और एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैंक यू, शुक्रिया।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Civil इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।